युद्ध के मैदान में बदलने जा रही है दुनिया किसी भी वक्त छिड सकता है तीसरा वर्ल्ड वार जंग की आगब भड़काएगा ये देश रूस युक्रेन जंग इसराइल और हमास जंग के बीच एक और युद्ध शुरू होता दिख रहा है दमिश्क में इरान के वाड़िजितुतावास पर हमले के बाद मध्यपूर्व में तनाव बढ़ गया है इरान ने हमले का आरोब इसराइल पर लगाया इस हमले के बाद से इरान ने इसराइल से बदला लेने की कसम खाई है इरान के सुप्रिम लीडर आयातुल्ला खाने मेई ने बार बार इसराइल को अंजाम भुगतने की धमकी दी है सीरिया में इरान के वाड़िजितुतावास पर हमला हुआ था इस हमले में इरान के दो जनरलों की मौत हो गई थी जिसके बाद से तहरान की जवाबी कारवाई की आशंका बढ़ गई है और माना जा रहा है कि इरान किसी भी वक्त इसराइल पर हमला कर सकता है अमेरिकी राश्रपती जो बाइडन के इस बयान से युद्ध के कयास और बढ़ गए है क्योंकि तनाव को देखते हुए अमेरिका समेथ कई देशों ने खास एडवाईजरी जारी की है वहीं अमेरिकी अधिकारियों ने मीडिया के सामने दावा किया है किजल्धी इसराइल के खिलाफ एक बड़े इरानी हमले की आशंका है जिसमें देश के अंदर सैन इलक्षों को निशाना बनाने वाले सौ से अधिक ड्रोन और दरजनों मिसाईले शामिल होंगी इस बात से ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये हमला कितना जादा विध्वन्शक होने वाला है इसराइल पर हमले को लेकर इरान को अमेरिका ने चितावनी जारी की है युद्ध की आशंका बढ़ने के कारण हाल के दिनों में इसराइल पर इरानी जवाबी हमले के लिए अमेरिका हाई अलर्ट पर है इरान और इसराइल के बीच बन रहे युद्ध जैसे हालात को देखते हुए अमेरिका ने एडवाईजरी जारी की अमेरिकी विदेश मंत्राले ने इसराइल में मौझूद अपने राजनाईकों पर यात्रा का प्रतिबंध लगाया है अमेरिकी दूतावास ने इसरायल में अपने राजनाइक कर्मचारियों को येरुशलम, तेलवीव और बीर शेबा के इलाकों से बाहर एहतियातन यात्रा ना करने की सलाह दी है किसी भी तरह की जरूरत पढ़ने पर दूतावास में भी संपर्क करने को कहा है अमेरिका के साथ साथ भारतिय विदेश मंत्राले ने भारतियों को हिरान और इसरायल ना जाने का सुझाव दिया दोनों देशों में मौजूद भारतियों को भारतिय दूतावास से संपर्क करने की सलाह दी गई है बता दें कि एप्रिल और मई महीने के बीच भारत से 6,000 मजदूरों को इसराइल भेजने की योजना थी लेकिन खत्रे को देखते हुए फिलहाल विदेश विभाग ने मजदूरों को इसराइल भेजने का फैसला टाल दिया है इसके साथ ही फ्रांस और ब्रिटेन ने भी मध्य पूर्व में भारी तनाव को देखते हुए अपने नागरिकों को इसराइल लेबनान से दूर रहने की सलाह दी है लेकिन इरान का ये विद्वन्शक हमला इसराइल के लिए बड़ी चुनोती साबित होगा कई रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि इसराइल गाजा से युद्ध के बीच पहले ही कई और फोर्स इसका सामना कर रहा है जिसमें हिजबुल्ला समेत कई और संगठन शामिल है ऐसे में इरान का ये हमला इसराइल के लिए बड़ा ही खातक और विनाशकारी साबित हो सकता है इसराइल हमास युद्ध के बीच इरान का इसराइल पर हमले की तैयारी से पश्चिमेश्या के बड़े इलाकों में भी जंग फैलने का डर पैदा हो गया है झाल झाल